Hello students and welcome back to Competition Community. आप लोग देख रहे हैं SSC CHSL का यूट्यूब कोर्स और मैं हूं टीआर सौरभ। आज हम maths में डिस्कस करने वाले हैं partnership, जो कि एक नया टॉपिक है, साझेदारी। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, रेशियो प्रपोर्शन के एप्लीकेशन रिलेटेड सवाल हम देखेंगे इस वीडियो में। तो ये partnership जो है हूबहू आपके रेशियो प्रपोर्शन का कंप्लीट एप्लीकेशन है इसमें जो लगता है। ठीक है, टॉपिक को स्टार्ट करने के पहले अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा Competition Community के वेबसाइट में। वहां रजिस्टर करने के बाद आपको यहां पर पीडीएफ जो है इस लेक्चर का मिल जाएगा। यही नहीं, वीकली बेसिस पे कई लोग का सवाल आ रहा है सर पीडीएफ जो है प्रैक्टिस शीट का नहीं मिल रहा है, तो मैं फिर से बताना चाहता हूं, एवरी संडे हम आपको इस हफ्ते जो पढ़ाई होगी वो आने वाले संडे को उसका प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कराते हैं। सैटरडे को आपको रिवीजन करना है, मंडे टू फ्राइडे का जितने भी हमने आपको टॉपिक्स पढ़ाया उसको रिवीजन करना है। संडे को आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराया जा रहा है और उसी प्रैक्टिस सेट का जो आंसर की है वो आपको वेडनेसडे को मिल जाता है। तो इतनी सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। तो आप सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे सारे जितने भी नोटिफिकेशंस है वो आपको सही टाइम पे मिलते रहें। ठीक है, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमारा जो टॉपिक है यह है साझेदारी यानी कि partnership. इस partnership में जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट किस बेसिस पे रहता है उसको मैं समझाऊंगा आपको। पहले समझिए ये partnership का मतलब क्या होता है। देखिए, जब भी कभी हम एक बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, अगर कोई व्यक्ति अकेला इस बिजनेस को स्टार्ट करता है तो उसे हम प्रोप्राइटरशिप कहते हैं। लेकिन अगर कोई दो व्यक्ति या दो से ज्यादा व्यक्ति मिलकर जब partnership करते हैं यानी कि किसी बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो उसे हम कहते हैं कि ये partnership में आएंगे। उनके बीच एक एग्रीमेंट होता है, उस एग्रीमेंट के बेसिस पे डिसाइड होता है कि कौन कितना profit ले जाएगा, कौन अगर लॉस हो रहा है तो कौन कितना लॉस बियर करेगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है partnership से रिलेटेड है। तो ये मोटे तौर पे बात किया जाए तो बिजनेस जब दो तीन लोग मिलकर स्टार्ट कर रहे हैं वहां पे partnership होता है। तो यहां मैथमेटिक्स में आपके जो एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं उसमें जो profit लॉस हो रहा है वो किस बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट होता है उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर देते हैं। ठीक है, तो दो चीजें हैं, दो चीजें हैं, एक तो investment, दूसरा है टाइम। ठीक है, केवल investment से काम नहीं चलेगा, investment आपने कितने समय के लिए किया उसके बेसिस पे ही आपका जो profit है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो यहां पर सबसे पहली बात अगर हम बात करें, profit जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आपके investment के, और साथ ही साथ profit जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आपके टाइम के। कहने का मतलब यह है कि जो व्यक्ति जितना ज्यादा investment करेगा उसको उतना ही ज्यादा profit मिलेगा, और जो व्यक्ति जितना ज्यादा टाइम के लिए investment करेगा उसको भी उतने ही ज्यादा profit मिलेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब हिंदी में समझिए कि निवेश जितना ज्यादा होगा, ये दोनों समानुपाती है, यानी जितना ज्यादा निवेश उतना ही ज्यादा लाभ, जितने ज्यादा समय के लिए निवेश उतना ही ज्यादा लाभ। ठीक है, तो ये कुछ बातें हो गई, कॉन्सेप्ट हो गया।
तो अब स-, यहां से समझते हैं कि इसको लगाएं तो कैसे लगाएं फॉर्मूले, यानी कि आप इस चीज को तो समझ ही चुके होंगे कि अगर investment और टाइम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो profit इस तरीके से निकलता है। ये चीज मैंने ऑलरेडी कवर करके रखा है आपके रेशियो प्रोपोर्शन में कि profit जो होगा वो investment गुने टाइम के हिसाब से बढ़ेगा। अगर ये दोनों बढ़ रहे हैं तो ये भी बढ़ेगा, अगर ये दोनों घट रहे हैं तो ये भी घटेगा, ठीक है। तो अगर हम मान लेते हैं कि तीन व्यक्ति ए बी सी हैं, ए बी और सी तीन व्यक्ति हैं। ए ने जो investment किया वो आई ए का investment था, बी ने जो investment किया वो आई बी का investment था, सी ने investment जो किया वो आई सी का investment था, ठीक है। समय जो ए ने दिया इस investment को वो टी ए का समय है, समय जो बी ने दिया वो टी बी का समय है, और समय जो सी ने दिया वो टी सी का समय है। तो ऐसे केस में जो profit डिस्ट्रीब्यूट होगा उसका जो अनुपात यानी कि जो रेशियो होता है, रेशियो यानी कि जो अनुपात होता है वो इस अनुपात में होगा, इन दोनों को गुणा करके, यानी कंपाउंडिंग कहते हैं हम, रेशियो का कंपाउंड, कंपाउंडिंग होता है, यानी कि अगर ये रेशियो को इसके साथ कंपाउंड करने को कहा जा रहा है, यानी आपको ये पहला वाला और दूसरे वाले को मल्टीप्लाई करना है। तो investment of A into time of A, investment of B into time of B, investment of C into time of C, इस रेशियो में, इसी रेशियो में आपका profit जाना है। मतलब अगर 100 रुपया यहां से profit में जाना है तो यहां पर ये हिस्सा आएगा, यहां पर ये हिस्सा आएगा और यहां पे ये हिस्सा आएगा इसका। तो ये एक अनुपात की तरह काम करता है, ठीक है। चलिए अब investment जो है इसका भी अगर आप शुरुआती तौर पे investment का रेशियो ले लें और बाद में फिर टाइम का रेशियो ले लें और उसके बाद इसको जस्ट मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ये वाला रेशियो निकल के आ जाएगा। बस इतना ही करना है हमें। और जैसे ही आपने रेशियो निकाल दिया तो इसके ऊपर तमाम सवाल बनाए जा सकते हैं कि profit जो है वो कितना है, या profit अगर पूरा दिया हुआ है तो एक व्यक्ति को कितना मिल रहा है, या ऐसा भी दिया जा सकता है कि एक व्यक्ति को कितना profit मिल रहा था उससे आपको पूरा profit निकालना है। तो बस रेशियो निकालना है आपको profit का। एक बार रेशियो निकल गया profit का तो उसके बाद सारी चीजें क्लियर हो जाती। तो आइए पहला सवाल देखते हैं, यहाँ पे आसान से स्टार्ट करेंगे पहले सवाल को। A B invest in a business in the ratio four is to five. After 10 months B leaves the business after withdrawing his investment. In the first year the business made a profit of 49,000. What is the share of B in this profit? तो देखिए सबसे पहली बात है, ए तथा बी जो है किसी व्यापार में चार अनुपात पांच के अनुपात में निवेश किए थे। 10 महीने के बाद क्या हुआ तो बी ने अपने निवेश को वापस लेकर व्यापार से, भागीदारी से वापस ले ली। यानी पहले वर्ष के अंत में यदि 49,000 का लाभ हुआ था तो हमें ये निकालने को कहा जा रहा है कि इसमें से बी का हिस्सा कितना था, ये हमें निकालना है इसमें। तो आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहां पे दिया हुआ है ए और बी जो है, ए और बी जो है इसमें investment की बात की गई है। तो investment की अगर मैं बात करूं, सबसे पहली बात investment की अगर मैं बात करूं तो ए का investment 4 और बी का investment 5 के अनुपात में है। सेकंड, दूसरी बात जो है समय की बात करते हैं तो बी जो है 10 महीने के बाद बी निकल गया बाहर, मतलब बी जो है इसने 10 महीने के लिए ही investment किया और साथ में ए जो है उसका profit तो पहले पूरे साल के बाद अगर कैलकुलेट हो रहा है इसका मतलब तो ये 12 महीने के लिए पूरा रहा होगा, क्योंकि शुरुआती तौर पे दोनों ने मिलकर स्टार्ट किया। और अगर profit हम 12 महीने के बाद कैलकुलेट कर रहे हैं यानी एक साल के बाद कैलकुलेट कर रहे हैं, तो ये समझना होगा कि ए जो है वो 12 महीने के लिए रहेगा, बी 10 महीने के बाद छोड़ के चला जाता है, मतलब बी इस बिजनेस में केवल 10 महीने के लिए रहा होगा। ठीक, तो अब यहां से जो profit का रेशियो बनेगा उसमें इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो ये बन जाएगा 48, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो ये बन जाएगा 50। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं एक बार और, इसको अगर मैं कट कर लूं तो यहाँ पे 24 अनुपात 25 बनेगा, twenty four to twenty five. अब सवाल ये बन रहा था कि इसमें से बी को कितना मिला, तो बी का हिस्सा जो है वो है 25 का, 25 डिवाइडेड बाय टोटल जो है इन दोनों को जोड़ेंगे तो 49 मल्टीप्लाइड बाय 49,000, क्योंकि टोटल profit इतना था, इसमें से बी का हिस्सा इतना है, तो 49 से काटोगे तो 1000 आ रहा है, मतलब कुल मिला के बी को जो मिल रहा है वो मिल रहा है 25,000 रुपया। ठीक, तो इस चीज को आप नोट करके रखिए। चलिए अब यहां पर कुछ चीजें जो मैंने यहां पढ़ाई, ये वाला जो पार्ट है ये अगर किसी को समझ में नहीं आया तो मैंने इसलिए कहा था कि partnership जो है वो कहीं ना कहीं रेशियो का एप्लीकेशन है, तो ये सारी तमाम चीजें रेशियो से रिलेटेड जो है वो सारा मैंने पिछले वीडियो में कवर किया है, तो यहाँ पर मैं उसे रिपीट नहीं करूंगा। रेशियो प्रोपोर्शन से रिलेटेड चीजें हैं ये सारी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यहां से हमारा सेकंड क्वेश्चन है, ये दिया हुआ A B entered into a partnership by investing in the ratio three is to eight. C joined them after 4 months with an amount equal to 3/4 the of that of B. The profit at the end of the year was, uh, year if C got 24,000 as his share. मतलब अब यहाँ पे दिया हुआ है कि C को 24,000 मिला, तो फिर टोटल आफ्टर जो 1 ईयर है उस पीरियड के बाद में टोटल profit कितना था ये हमें निकालना है। चलिए इसमें देखते हैं, ए बी ने 3:8 में हिस्सेदारी में अपने व्यापार को प्रारंभ किया। 4 महीने के बाद सी ने बी के द्वारा जो निवेश की गई राशि थी उसका 3/4 राशि को निवेश करके बिजनेस में भागीदारी प्रारंभ की। वर्ष के अंत में उनका लाभ कितना था यह निकालना है यदि सी ने 24,000 रुपए का लाभ कमाया। तो देखिए यहां पर 3 लोग हैं, ए बी और सी, तो मैं यहां पे लिखता हूं ए, दूसरा पर्सन है बी, तीसरा पर्सन है सी। क्लियर। अब यहां से अगर मैं investment की बात करूं तो investment में सबसे पहली बात ए और बी की अगर बात करते हैं तो 3:8 है। ठीक है, अगर मैं सी की बात करता हूं तो सी ने जो investment किया वो बी का 3/4 था, मतलब सी का जो investment है वो क्या होगा, three by four of eight. 8 का 3/4 निकालोगे तो कितना आएगा, 6, मतलब सी का investment जो है वो तो 6 का है। ठीक, अब थोड़ा सा टाइम के बारे में नजर लगाते हैं कि टाइम के बारे में क्या इंफॉर्मेशन दिया है। तो टाइम के बारे में यदि हम डिस्कस करेंगे तो सबसे पहले बोला गया है कि ए और बी ने partnership को शुरुआत किया था और एक साल के एंड में जो है वो हम लोग यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अगर एक साल के एंड की बात हो रही है तो ये भी बारह महीने, ये भी बारह महीने के लिए रहेगा इस बिजनेस में। लेकिन जब सी की बात होती है तो सी यहाँ पर चार महीने के बाद आया था, तो चार महीने के बाद मतलब एक साल में टोटल बारह महीने होते हैं, और अगर वो चार महीने लेट आ रहा है मतलब वो बिजनेस में आठ महीने रहा होगा, तो बारह माइनस चार कर देते हैं, यहाँ पर आपका आठ आ जाएगा। ठीक है, अब इसका रेशियो निकालना है। तो देखिए रेशियो निकालने के तरीके बहुत सारे हैं। आप यहाँ पर या तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा आपका नाइन्टी सिक्स और ये आपका फोर्टी एट, इस तरीके से लिखकर उसके बाद उसको काट सकते हैं बारह से। या हम लोग इसको और स्मार्टली क्या कर सकते हैं कि पहले ही इसको कट कर दिया जाए, जैसे तीन से इसको काटेंगे यहाँ पर चार बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा, और अभी इसको चार से और काट सकते हैं तो ये बन जाएगा तीन, ये चार पूरा कट जाएगा, ये बन जाएगा दो। अब देखिए जो मल्टीप्लाई करना है वो सिंप्लीफाइड चीज़ें मल्टीप्लाई हो रही है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे आपका आठ बचा और लास्ट वाले में आपका चार बचा। क्लियर। अब देखिए सी को जो profit मिला, सी को जो profit मिला वो इतना है चौबीस हजार, तो हमारे हिसाब से चार है। अगर ये चौबीस हजार है तो चार में हमने क्या मल्टीप्लाई किया तो छह हजार मल्टीप्लाई किया, यानी इस रेशियो में जो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर है वो है आपके छह हजार का, सिक्स थाउजेंड का। अब हमसे सवाल पूछ रहा था कि टोटल profit कितना हुआ, तो टोटल profit के लिए आपको क्या करना है, तीनों चीजों को जोड़ देना है, तीन प्लस आठ प्लस तीन प्लस आठ प्लस चार। अगर मैं तीन प्लस आठ प्लस चार तीनों को जोड़ दूं तो पंद्रह आएगा, और पंद्रह में क्योंकि ये तो हमारा रेशियो है और इस रेशियो में एग्जैक्ट वैल्यू के लिए हमें छह हज़ार मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, तो इस पंद्रह हज़ार में, पंद्रह में भी मैं छह हज़ार मल्टीप्लाई करूंगा तो नब्बे हज़ार जो है इसका वैल्यू आ जाएगा, यानी सी जो है इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? इस तरीके से हमें सारे सवाल बनाने हैं। बस आपको ये याद रखना है कि जो profit डिस्ट्रीब्यूट होता है वो investment और वो investment कितने समय के लिए हुआ, ये दोनों चीजों का हमें ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ पे दिया हुआ है A B C together start a business, three times the investment of A equal to four times the investment of B and the capital of B is twice that of C, then find the ratio of the share of each each in the profit. तो देखिए ए बी सी एक साथ मिलकर कोई कारोबार की शुरुआत शुरू करते हैं जिसमें ए द्वारा की गई निवेश जो है वो बी के तीन गुना है और, और बी के जो निवेश है वो चार गुने के बराबर है, यानी ए जो निवेश कर का निवेश कर रहा है उसका तीन गुना जो है बी के निवेश के चार गुना के बराबर है, और दिया हुआ है बी जो पूंजी है, बी की जो पूंजी है वो सी की दुगनी है। तब हमें निकालना है कि इसमें लाभ का हिस्सा किस हिसाब से बटेगा। तो पहला ही स्टेटमेंट देखते साथ बोला गया है कि थ्री टाइम्स जो ए का investment है वो फोर टाइम्स बी के investment का, मतलब यहाँ पर ए और बी का जो रेशियो होगा वो फोर इस टू थ्री का होगा, और फोर इस टू थ्री का रेशियो केवल इस डी ऑप्शन में मिल रहा है, तो आप यहाँ पे रुक सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि देखिए ए और बी का रेशियो क्या बना फोर इस टू थ्री का, ये हम देख चुके हैं ना।
अगर मैं इसको रीअरेंज करूं तो ए बाय चार बराबर बी बाय तीन होगा, मतलब वो ऑप्शन सही होगा जहां ए बी का जो रेशियो बन रहा है profit का वो फोर इज टू थ्री का हो, केवल डी ऑप्शन में बन रहा है। सॉल्व करना चाहते हैं तो पूरा सॉल्व हो जाएगा, लेकिन यहां पर आपको आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है जब यहां पर केवल ए और बी के रेशियो से ही सारी चीजें कैलकुलेट हो जा रही है। तो एग्जाम में फटाफट ऐसा ही सॉल्व करना है। चलिए अब जहां तक सॉल्यूशन देने की बात है वो मैं यहां बता देता हूं कैसे होगा। थ्री ए जो है वो आपके किसके बराबर है, वो आपके फोर बी के बराबर है। दूसरी बात क्या कह दी इसने कि बी का जो investment वो सी के ट्वाइस है, मतलब बी जो है टू सी हो जाएगा। अगर बी टू सी है तो मैं यहां पर अगर टू सी डालूं तो एट सी के बराबर हो जाएगा, करेक्ट। अब हमसे ये पूछ रहा था कि इन तीनों का रेशियो क्या है, तो अगर यहाँ तीन है, यहाँ चार है, यहाँ पे आठ है, तो आप जानते हैं तीन चार आठ का एलसीएम होता है चौबीस, तो यहाँ मुझे ट्वेंटी फोर से डिवाइड करना होगा और ट्वेंटी फोर से डिवाइड करते साथ वैल्यू जो है वो निकल जाएगा तीन से, यहाँ पर आएगा आठ, चार से जाएगा तो छः और आठ से जाएगा तो यहाँ पे चार, सॉरी तीन आएगा। तो eight is to six is to three जो है ये हमारा रेशियो बन गया। इसी तरीके से हम रेशियो निकालना सीखे थे, तो डी जो है सवाल का सही होगा वैल्यू। चलिए profit इसी रेशियो में बटेगा। नेक्स्ट सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां दिया हुआ है A starts a cement trading business by investing rupees 5 lakhs. After 2 months, B joins the business by investing rupees 10 lakhs, and then 4 months after B joined, C to join by investing 20 lakhs. 1 year after A starts the business, they make a profit of three lakh fifty thousand. What is the B's share in the profit? तो देखिए यहाँ दिया हुआ है ए ने एक पांच लाख रुपए का निवेश करके सीमेंट का व्यापार का व्यवसाय जो है वो उसने प्रारंभ किया था और दो महीने के बाद दस लाख रुपए के साथ निवेश करके बी ने इस व्यापार में जुड़ जाता है और बी के जुड़ने के यानी बी के व्यापार से जुड़ने के चार महीने के बाद सी फिर से आता है और वो भी बीस लाख रुपए का निवेश करके इस व्यापार में जुड़ता है। ए के व्यापार प्रारंभ करने के एक वर्ष के पश्चात अगर उन्होंने तीन लाख पचास हजार रुपए का लाभ होता है तो हमें निकालना है लाभ में बी का हिस्सा कितना होगा, वो भी रुपयों में हमें निकालना है। ठीक है, चलिए यहां से देखा जाए तो यहां पर तीन लोग हैं, ए फिर है बी फिर है सी। क्लियर, ए बी सी। इनके अगर investment की बात करें तो सबसे पहली बात ए ने पांच लाख रुपए लगाए थे, बी ने यहां दस लाख रुपए लगाए थे और सी जो है उसने बीस लाख रुपए लगाए थे। अगर मैं यहां profit भी निकालना चाहूं एक लाइन में तो investment मल्टीप्लाइड बाय टाइम से जो है profit निकलता है। तो मैं इसी में क्या करूंगा, टाइम भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, डायरेक्टली देख लेते हैं यहाँ पे कि क्या रेशियो आ रहा है। ठीक है, जहां तक टाइम का सवाल है तो ए ने बिजनेस को स्टार्ट किया था और ए कहीं भी छोड़ के नहीं जा रहा, ऐसा कोई इंफॉर्मेशन हमें मिला नहीं। और profit जो कैलकुलेट हो रहा है वो एक साल के बाद कैलकुलेट हो रहा है, यानी कि ए जो है पूरे के पूरे एक साल के लिए रहेगा। पूरे के पूरे एक साल का मतलब है बारह महीने, यानी ए यहां पर बारह महीने के लिए रहेगा।
इसके बाद दिया हुआ है after two months B join, यानी ए के आने के दो महीने के बाद अगर बी जा रहा है और बी भी कहीं छोड़ के नहीं गया, मतलब बी जो है इस बारह महीने में दो महीने कम रहेगा, मतलब कि ये दस महीने के लिए रहेगा। और साथ में लास्ट इंफॉर्मेशन ये दिया है after four months B join, यानी बी के भी ज्वाइन करने के चार महीने बाद, यानी बी जितने महीने रहा उससे चार महीने और कम सी रहेगा, मतलब ये छह महीने के लिए रहेगा। अब यहां से अगर हम इसके रेशियो की बात करें तो तीनों का रेशियो यहां से सिक्सटी, अगर कुछ कॉमन दिख रहा है आप उसको काट भी सकते हैं। जैसे मैं अगर दस को काटूं ये भी अब दस से कट जाएगा, या बीस को भी काट सकते हैं, बीस को काटोगे तो यहाँ पे पाँच बचेगा और ये पाँच और यहाँ पे तीन बचेगा। मतलब जो profit है उस profit को हमें बांटना है three ratio five ratio six में। इस रेशियो में हमारा जो है profit जाना चाहिए। इसमें से what should be the share of B हमें निकालना है। तो बी के अगर शेयर की बात करें तो बी के हिस्से में पाँच आएगा, पाँच भाग डिवाइडेड बाय टोटल तीन प्लस पाँच प्लस छः करोगे तो चौदह, और मल्टीप्लाइड बाय साढ़े तीन लाख है, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक। तो इसमें से अगर मैं सात से काटूं इसे तो दो बचेगा, ये सात से काटने पर पचास बन जाएगा, पचास हजार, और दो से भी काटने पर यहाँ पच्चीस हजार आएगा, मतलब कि आपका जो वैल्यू है वो एक लाख पच्चीस हजार, ये वाला जो है बी ऑप्शन सही रहेगा, ठीक। पाँच इंटू पच्चीस हजार करोगे तो एक लाख पच्चीस हजार रुपये आएगा बी के हिस्से में, out of the total profit, जो कि आपके यहाँ पर साढ़े तीन लाख का है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर तीसरा सवाल भी सॉल्व किया। यहाँ पर आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा है लाइक करें वीडियो को, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि आपके लाइक और शेयर से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हम और बेहतर कंटेंट यहाँ पर आपके सामने लेकर आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ से अगला सवाल जो है इसको आप खुद से भी लगाने की कोशिश करिए। मैं यहाँ पर एक एक करके सॉल्यूशन लगाना देना चालू करूंगा आपको, क्योंकि यहाँ पर थ्योरी पार्ट इतना ही है, इससे सवाल तो अनगिनत बन सकते हैं और सारे पैटर्न के सवाल मैं इस वीडियो के अंदर कवर करवाऊंगा आपको। चलिए अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है सबसे पहली बात कि ए बी सी ने इन्वेस्ट किया एक रेस्टोरेंट को स्टार्ट करने के लिए। टोटल investment जो था वो तीन लाख रुपए का था। बी का जो investment था वो पचास हजार ज्यादा था, fifty thousand more than A, and C invested twenty five thousand less than B. If the profit at the end of the year was fourteen thousand four hundred then what was the share of C. तो ए बी सी निवेश करके एक खाने की दुकान को प्रारंभ करते हैं जिसमें से कुल निवेश में से तीन लाख रुपए जो है वो रहता है। बी जो है ए से पचास हजार रुपए ज्यादा निवेश करता है, सी जो है बी से पच्चीस हजार रुपए कम निवेश करता है। यदि वर्ष के अंत में चौदह हजार चार सौ रुपए का लाभ हुआ तो सी के हिस्से में कितना लाभ आया ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिए तीन लोग हैं, ए है, बी है और सी है। क्लियर। इसमें यदि हम investment की बात कर रहे हैं investment की यदि हम बात करते हैं तो ए का जो investment है, टोटल investment जो है वो है तीन लाख रुपया का, तीन लाख रुपए का टोटल investment है, ठीक। इसमें से दिया हुआ है ए और बी ने जो है पचास हजार ज्यादा रुपए इन्वेस्ट किया था ए से, तो अगर ये एक्स का investment कर रहा है तो ये जो है एक्स प्लस पचास हजार का investment करेगा। और साथ में सी जो है वो बी से पच्चीस हजार रुपए कम का investment करता है, यानी एक्स प्लस पचास हजार है, तो सी जो है ये एक्स प्लस पच्चीस हजार रुपए इन्वेस्ट करेगा। यदि मैं तीनों को जोड़ दूं तो x plus x plus S x कितना बन गया, थ्री एक्स बन गया। पचास हजार प्लस पच्चीस हजार करोगे तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड आएगा, और सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो है ये तीन लाख के बराबर है, ठीक है। यानी कि अगर इसमें से हम x का मान निकालना चाहते हैं तो थ्री एक्स बराबर हो गया, इस पचहत्तर हजार को दूसरी तरफ ले जाओगे तो दो लाख पच्चीस हजार बचेगा, ठीक है। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये x तीन जो है इसको काटेगा सात बार, इक्कीस और फिर पांच, यानी पचहत्तर हजार, यानी x का मान भी पचहत्तर हजार रुपया ही है। मतलब a ने पचहत्तर हजार रुपये लगाए होंगे। तो अगर मैं यहाँ पर ऊपर वाले investment में इनका वैल्यू डाल दूं तो हमारे पास ये आ जाएगा कि ए ने कितना investment किया, बी ने कितना investment किया और सी ने कितना investment किया। जिस भी सवाल में आपको टाइम के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन नहीं दिया रहता है, या फिर ऐसा नहीं दिया है कि कोई व्यक्ति देर से जुड़ रहा है या कोई व्यक्ति पहले आ रहा है या बाद में जा रहा है, इस तरीके से कोई भी चीज़ है अगर इंफॉर्मेशन जो है नहीं दिया है टाइम से रिलेटेड, तो वहां पे हम डायरेक्टली क्या करेंगे, profit का जो रेशियो है वो investment के रेशियो में रहेगा। जैसे इस सवाल में आपको यहां पर टाइम का कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया, तो ये मानना है कि बराबर बराबर टाइम के लिए investment हुआ, यानी कि अगर एक साल के लिए हुआ investment तो ए बी सी तीनों का एक साल हुआ, अगर छह महीने के लिए investment हुआ तो ए बी सी तीनों का छह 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 महीने के लिए हुआ, यानी one ratio one ratio one में इनका टाइम का रेशियो होगा। कहने का मतलब ये कि profit जो होता है वो इस तरह के सवाल में डायरेक्टली investment के रेशियो में जाता है, ठीक। तो अब यहां से अगर मुझे ये निकालना है कि कितना कितना investment हुआ, तो डायरेक्टली एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, पचहत्तर हजार। तो ये जो एक्स है इसकी जगह मैं सेवेंटी फाइव थाउजेंड लिख लेता हूं। इस सेवेंटी फाइव थाउजेंड में मुझे पचास हजार जोड़ना है तो ये बन जाएगा एक लाख पच्चीस हजार, और इस पचहत्तर हजार में यदि मुझे अगर पच्चीस हजार जोड़ना है तो ये बन जाएगा एक लाख, ठीक। अब इसका रेशियो निकालना कितना आसान है। अगर मैं इसे हजार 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 से काटूं तो आखिरी के तीन जीरो तो ऐसे ही कट गए, फिर पच्चीस एक सौ पच्चीस और सौ बचा तो इसको पच्चीस से काट देंगे तो यहाँ तीन रेशियो पाँच रेशियो चार आएगा, ये इसका रेशियो बन गया और इसी रेशियो में profit जाना है। अब सवाल ये बनता है कि यहाँ पर किसका हिस्सा निकालना था, हमें सी का हिस्सा निकालना था, तो सी के हिस्सेदारी में जो वैल्यू आ रहा है वो है चार डिवाइडेड बाय टोटल अगर देखोगे तो तीन प्लस पाँच यानी आठ प्लस चार फिर करोगे तो बारह आएगा, यानी बारह एक तिहाई हिस्सा जो है वो तीन के हिस्से में आना है, फोर बाई ट्वेल्व। और जो कि टोटल profit अगर आपको दिया हुआ है साल के अंत में चौदह हजार चार सौ, तो इसका वन थर्ड आपको निकालना है। तो इससे काटने से कितना आएगा, फोर टाइम्स ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो अड़तालीस सौ रुपया जो है ये सी के खाते में आएगा। तो C is the correct answer for this question, ठीक। I hope ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, यहां दिया हुआ है A B start a business by investing equal amounts. 4 months later C joined them by investing rupees 3.5 lakhs. By withdrawing his investment in the business, B leaves the business 4 months after C joined. At the end of the year, the business makes 62,400 profit, out of which A collects 24,000 as his share. How much should be paid to C as his share of profit? तो देखिए यहाँ दिया हुआ है ए बी ने समान मात्रा की धनराशि का निवेश किया था और 4 महीने के बाद सी इसमें 3.5 लाख रुपए निवेश करता है और उसमें शामिल हो जाता है। सी द्वारा जो शामिल होने के बाद 4 महीने के बाद बिजनेस में से अपने निवेश को वापस लेकर बी जो है उस व्यवसाय को छोड़ देता है। ठीक है, साल के अंत में अगर 62,400 यानी 62,400 रुपए का लाभ जो प्राप्त होता है, जिसमें से ए को 24,000 रुपए मिलता है, तो आपको ये निकालना है लाभ में से अपने हिस्से के रूप में सी को कितना भुगतान किया जाना चाहिए। तो ये हमको निकालना है यहाँ पे। ठीक है, चलिए आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। 3 लोग हैं, ए है, बी है और सी है। ठीक, ए बी और सी, 3 लोग हैं। तो यहां पर जो investment की बात की गई, investment अगर ए का एक्स है तो बी का भी एक्स होगा, सेम investment, और इसने 3.5 लाख रुपए का investment किया तो ये लाख में है, तो इसको एक्स लाख, एक्स लाख और 3.5 लाख रुपया मान लेते हैं इस तरीके से। ठीक है, अब देखो यहां से ए बी ने बिजनेस की स्टार्ट की थी और सी जो है 4 महीने के बाद आता है, और हम जो profit निकाल रहे हैं वो profit कहाँ पे है, ईयर के अंत में। मतलब इसका मतलब ये है कि सी जो है वो बिजनेस में 8 महीने के लिए रहेगा। टाइम की अगर हम बात करें, मंथ की बात करें, तो सी ने अपने जो पैसे हैं उसको 8 महीने के लिए लगाए होंगे। साथ में ये दिया है कि by the withdrawing his capital 4 months after C joint. तो देखिए सबसे पहली बात, सी 4 महीने के बाद आया था और इसके भी 4 महीने के बाद बी बिजनेस से निकल गया, यानी बी टोटल बिजनेस में कितने देर रहा होगा, तो 8 महीने, यानी पहले 4 महीने लेट जो सी का आया वो, ठीक है, उतने टाइम के लिए, और उसके 4 महीने के बाद बी छोड़ दिया, यानी 4 प्लस 4, बी भी इसमें केवल 8 महीने के लिए रहा होगा। और अगर हम सी की बात करें, सॉरी ए की बात करें, तो ए के बारे में ना ही कुछ लिखा हुआ है कि छोड़ के जा रहा है, तो ये बिजनेस में पूरे के पूरे समय रहेगा। तो कहने का मतलब क्या है कि हम यहां से रेशियो निकाल सकते हैं। इसको मैं 3 रेशियो 2 रेशियो 2 कर लेता हूं, तो ये बन जाएगा रेशियो 7 और ये बन जाएगा आपका टू एक्स, ये बन जाएगा आपका थ्री एक्स। इस रेशियो में हमारे profit बटने चाहिए। अब जैसे ही आप ये देख रहे हैं कि यहां से कुल profit जो है वो चौबीस sixty two thousand four hundred है, जिसमें 24,000 खाता ज-, जो जा रहा है वो किसके शेयर में जा रहा है, ए के शेयर में इतना जा रहा है। तो आप खुद ही बताइए कि अगर ए के शेयर में इतना गया तो बी के शेयर में क्या हम निकाल सकते हैं, क्योंकि ए और बी का जो शेयर है वो 3:2 में है। अगर ये 3:2 में है, अगर 3 बराबर इतना है तो 3 प्लस 2 यानी टोटल जो वैल्यू होगा 3 बराबर कितना है, 24,000।
तो तीन प्लस दो, यानी कि मैं यहां पर यह देख रहा हूं कि ए और बी को टोटल profit कितना मिल रहा है। अगर चौबीस हजार रुपया ए को मिला तो ए और बी को two is to three ratio में मिलना था, यानी कि दोनों मिला दोगे तो पांच मिलेगा। अगर यहां पर आपका आठ हजार मल्टीप्लाई हो रहा है, यहां पे भी आठ हजार मल्टीप्लाई करके हम लिख सकते हैं कि चालीस हजार रुपये जो है वो टोटल मिलेगा profit ए और बी को। अब टोटल profit था सिक्सटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, जिसमें से ए और बी मिलाकर कितना ले गए तो चालीस हजार लेगा। तो अगर इसमें से चालीस हजार रुपये ए और बी मिला मिलाकर ले गए तो सी के लिए कितना बचेगा, सी के लिए बचेगा sixty two thousand four hundred minus का चालीस हजार, और माइनस करने पर जो है ये सी उत्तर आएगा twenty two thousand four hundred. तो थोड़ा सा आप यहाँ पर कॉमन सेंस और थोड़ा सा अपना ब्रेन यूज करिए कि हम यहाँ पर कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। पूरा का पूरा यहाँ पर हमें सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। आप बस ये देखिए कि ए और बी का जो है रेशियो थ्री टू टू था। अगर ए का profit चौबीस हजार रुपया है तो क्या हम बी का profit नहीं निकाल सकते, क्योंकि ये दोनों रेशियो में है थ्री टू टू, लेकिन ये सात लाख है और यहाँ पर एक एक्स्ट्रा फैक्टर जो है एक्स फैक्टर जो जुड़ा हुआ है, इस एक्स से हमको कभी भी ये नहीं हम निकाल सकते कि क्या वैल्यू है एक्स का, लेकिन हम ये जरूर जान सकते हैं ए बी का जो रेशियो है वो थ्री टू टू होना चाहिए। तो मैंने देखा तीन बराबर चौबीस हजार है तो दो बराबर चालीस, दो बराबर जो है वो टोटल जो आएगा ए बी का वो पांच होगा, पांच बराबर चालीस हजार होगा। सिक्सटी टू थाउजेंड में से अगर चालीस हजार रुपए ए और बी के टोटल खाते में जा रहा है तो हम ये निकाल सकते हैं कि सी के खाते में दो बाईस हजार चार सौ रुपए जाएगा। ठीक है, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ पे दिया हुआ है ए बी जो है invest, A B C invested their capital, A B C ने अपने निवेश किया था दो अनुपात तीन अनुपात पांच में। Ratio of the number of months for ABC investment is four is to two is to three. If C gets a share of profit which is one lakh forty seven thousand more than that of A, then B's share in the profit is. तो बहुत आसान सा सवाल है, यहाँ पर आपको दिया हुआ है एबीसी के निवेश का अनुपात और एबीसी के समय का अनुपात। फिर कह रहा है कि सी ने इससे ए से जो है लाभ में, लाभ के हिस्से में सी को इतना ज्यादा मिलता है ए के कंपैरिजन में, तो बी का लाभ कितना ही निकालना है। तो बहुत आसान सा सवाल है ये। ए बी सी तीन व्यक्ति है, इसमें जो investment का रेशियो है वो हमको दिया हुआ है two is to three is to five का, ठीक है, और टाइम का जो रेशियो है, टाइम का रेशियो दिया हुआ है four is to two is to three का। तो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा तो profit का रेशियो बन जाएगा, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर आठ, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर छह, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर पंद्रह। सवाल ये था कि सी को जो है इसके हिस्से में अगर देखा जाए तो तीनों में से सी के हिस्से में सात ज्यादा आ रहा है और सात ज्यादा जो है, सात का वैल्यू जो है सवाल में दिया हुआ है इतना, ठीक है, मतलब एक बराबर क्या होगा, यानी मैं यहाँ पर इक्कीस हजार रुपए जो है ये मल्टीप्लाई हो रहा है, क्योंकि सात से डिवाइड करोगे तो यहाँ दो, यहाँ एक आएगा, मतलब इक्कीस हजार रुपए इसमें मल्टीप्लाई हो रहा है। तो सवाल यह था कि सी के हिस्से में कितना है, तो सी के हिस्से में आप देख रहे हैं छह आ रहा है, इस छह में भी आपको क्या करना होगा, तो इक्कीस हजार मल्टीप्लाई करना होगा, और जैसे इक्कीस हजार मल्टीप्लाई होगा तो ये बारह और छह वाला उत्तर जो है, यानी कि एक लाख छब्बीस हजार रुपए जो है ये बी के हिस्से में आएगा, क्योंकि जो फैक्टर एक रेशियो में मल्टीप्लाई हो रहा है वैल्यू निकालने के लिए वही हर एक फैक्टर में मल्टीप्लाई होगा। तो अगर बी का वैल्यू छह यूनिट है तो छह मल्टीप्लाइड बाई इक्कीस हजार करोगे तो एक लाख छब्बीस हजार रुपए यहां से आएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर यहां पे दिया हुआ है, एबीसी ने एंटर किए किसी partnership में जिसमें कि इनका जो investment था वो two by five, three by four और फाइव बाई एट के अनुपात में था। चार महीने के बाद after four months A increased his capital by fifty percent but B decreased his capital by twenty percent. इसके बाद दिया हुआ है what is the share of B if the total profit, profit is two lakh eighty two thousand one hundred at the end of the year. ठीक है, तो यहां पर कुछ चीजें जो है वो बदल रही हैं। अब यहां पर पूरे समय के लिए एक ही investment नहीं है, कुछ समय के लिए कुछ investment, उसके बाद कुछ व्यक्ति जो है वो यहाँ पर अलग-अलग investment कर रहे हैं अलग समय के लिए। हिंदी में एक बार सवाल को समझते हैं। यहाँ दिया हुआ है ए बी सी ने दो बटे पांच, तीन बटे चार और पांच बटे आठ के अनुपात में निवेश किया, साझेदारी करते हैं। चार माह के बाद ए अपनी पूंजी का पचास परसेंट बढ़ा देता है, मतलब शुरुआत में ए का कुछ investment था, चार महीने के बाद उसने क्या किया, अपनी पूंजी को कुछ अमाउंट से यानी पचास प्रतिशत बढ़ा दिया, लेकिन बी अपनी पूंजी का बीस प्रतिशत जो है कम कर देता है, यानी चार महीने के बाद ए अपने पूंजी को फिफ्टी परसेंट बढ़ा देता है और बी अपनी पूंजी को अब ट्वेंटी परसेंट कम कर देता है। ये दिया हुआ है। तब ये याद करना है कि वर्ष के अंत में बी के खाते में इतने के लाभ में से कितना हिस्सा आया, मतलब अल्टीमेटली तो हमें यही करना है कि ए बी सी का जो है profit का रेशियो निकालने। एक बार profit का रेशियो निकल गया तो वहां से हम ये निकाल सकते हैं कि टोटल किसके हिस्से में कितना वैल्यू जा रहा है। ठीक है, तो इस तरीके के सवाल में जहां पे अलग-अलग टाइम के लिए अलग-अलग investment हो रहा है, वहां हमें क्या करना होगा, वहां हमें डायरेक्टली investment इनटू टाइम लिखते चले जाना होगा। कहने का मतलब क्या है कि इस investment का सबसे पहले आप रेशियो बताइए क्या होगा। ये है टू बाय फाइव, ठीक है, थ्री बाय फोर और फाइव बाय एट, यही है। तो चार पांच और आठ देखते साथ समझ में आता है फोर्टी, तो मुझे यहां पर फोर्टी, फोर्टी और फोर्टी तीनों में मल्टीप्लाई करना होगा और तीनों में मल्टीप्लाई करते साथ आपका जो है वैल्यू यहां से रेशियो करेक्ट निकल जाएगा। तो पांच से पांच को यदि मैं काटता हूं, चालीस को काटता हूं पांच से, तो यहां पर आठ बचेगा, मतलब ये बन गया सोलह। चार से इसको काटूंगा तो दस आएगा, मतलब ये बन जाएगा तीस, और आठ से इसे मैं काटता हूं तो बनेगा पांच, यानी कि पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। ठीक, तो एबीसी का जो investment है वो इस रेशियो में है। ये हमारा क्या हो गया, investment का रेशियो, निवेश की राशि है। लेकिन हमें ये निकालना है कि अलग-अलग टाइम पर जब अलग-अलग investment हो रहा है, इस तरीके के सवाल में क्या करना है वो मैं अभी बता देता हूं आपको। जैसे यहाँ ए है अलग पर्सन, बी है अलग पर्सन, सी है एक अलग पर्सन। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम डायरेक्टली investment इनटू टाइम लिखेंगे और फिर उसको लास्ट में ऐड करेंगे। तो सबसे पहली बात, चार महीने के लिए जो investment था ए का वो था सोलह का, सिक्सटीन का, तो मल्टीप्लाइड बाय मैं एक बार फोर यहां लिख लूंगा क्योंकि ये केवल चार महीने के लिए।
profit जो कैलकुलेट हो रहा है वो साल के अंत में कैलकुलेट हो रहा है, ठीक है, वर्ष के अंत में, मतलब टोटल बिजनेस चला तो बारह महीने के लिए, मतलब अगर चार महीने के लिए यहां पर सोलह का investment था बी का, तो टाइम और कितना बचा, बारह में से चार महीने गए, तो अब यहां पर आठ महीने और बचे हुए। इन आठ महीनों में ए क्या कर रहा है, अपनी पूंजी को जो है वो पचास प्रतिशत से बढ़ा देता है, यानी इसका पचास परसेंट बढ़ाना, इसका फिफ्टी परसेंट क्या होता है आठ, इतने से बढ़ा देगा तो वैल्यू इसका आ जाएगा चौबीस, यानी ट्वेंटी फोर का investment करेगा ए बाकी के आठ महीने में, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम ए का वैल्यू निकालेंगे। बी की बात करते हैं तो बी जो है वो भी चार महीने के लिए अलग और आने वाले आठ महीने के लिए अलग investment कर रहा है। तो ए ने, बी ने कितना किया, तो यहां पर आप देख पा रहे हैं तीस का investment था बी का, तो थर्टी लिख लेते हैं, प्लस आने वाले अगले आठ महीने के लिए बी क्या कर रहा है, अपने पूंजी का बीस प्रतिशत कम कर रहा है। बीस प्रतिशत मतलब इसका बीस प्रतिशत माइनस का छह होगा, इसका ट्वेंटी परसेंट यानी कि सिक्स माइनस करना होगा, तो यहां से ट्वेंटी फोर वैल्यू आएगा बी के आने वाले investment के लिए। सी जो है वो अपने investment को चेंज नहीं करता है, मतलब पच्चीस का जो investment है पूरे के पूरे बारह महीने चलेगा ये, ठीक। अब जब हमें यहां पर profit का रेशियो निकालना है तो ये डायरेक्टली profit के रेशियो में बस आपको ये प्लस करना था यहाँ पे। तो देखिए अगर कुछ चीजें कॉमन दिख रही है तो उसको कॉमन निकाल के हम कैंसिल कर सकते हैं। जैसे कि मुझे चार दिख रहा है कॉमन, तो चार इसमें भी कटेगा, चार इसमें भी कटेगा, ये दो बन जाएगा, ठीक है। तो चार इसमें भी, चार इसमें भी कटेगा तो दो बन जाएगा, और ये आपका बन जाएगा तीन, क्योंकि ये कट इसलिए रहा है क्योंकि ये दोनों प्लस में है, ठीक है। अब यहां से आपका आ गया सेवेंटी फाइव रेशियो में, यहां से आपका तीस प्लस अड़तालीस करोगे तो सेवेंटी फोर, सॉरी सेवेंटी फोर नहीं, तीस प्लस फोर्टी एट है तो ये सेवेंटी एट आएगा, और लास्ट वाला जो वैल्यू है वो है आपका सोलह प्लस यहां से आपका अड़तालीस आ रहा है, मतलब सिक्सटी फोर आएगा, सिक्सटी फोर, ठीक। अब हमें ये निकालना है कि बी के हिस्से में कितना वैल्यू आएगा, तो अब थोड़ी सी आसान हो गई कैलकुलेशन। यहां से हमें सेवेंटी एट निकालना है बी का वैल्यू। बी का वैल्यू जो है वो है सेवेंटी एट डिवाइडेड बाय तीनों को यदि मैं जोड़ूं तो चार प्लस आठ बारह प्लस पांच करोगे तो सात आ रहा है, ठीक, सत्रह। सत्रह के बाद यहां पर भी छह था तो एक जुड़ेगा सात, सात और सात यानी दो सौ सत्रह हो गया। दो सौ सत्रह मल्टीप्लाइड बाय two eight two one double zero, ठीक है। चलिए इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। अगर मैं इसे एक बार काटूं तो दो सौ सत्रह बार कटेगा, माइनस करने पर यहां जो वैल्यू बचेगा वो आएगा पांच, ये बन जाएगा छह और यहां पर आपका सिक्सटी, ये पूरी तरह से अगर काटोगे तो ये बन जाएगा सात, एक, यहां से पांच आएगा और ये बन जाएगा आपका छह, ठीक है, माइनस का वन। तो ये लगभग आपका जो है तीन गुना हो रहा है, मतलब एक इंटू यानी तेरह से पूरी तरह से कट रहा है, ठीक। ये जो वैल्यू है पूरी तरह से तेरह से कट रहा है, तो इसको मैं दो सौ सत्रह से अगर काटूंगा तो यहां पर जो वैल्यू आएगा वो आएगा तेरह सौ। अब तेरह सौ देखते साथ तीन और आठ है, मतलब दो जीरो के बाद यहां पर चार वैल्यू आना चाहिए, तो दो जीरो के बाद चार वाला जो आंसर है वो केवल यहीं पे है। तो ए बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। कैलकुलेट आप पूरा कर सकते हैं, तेरह से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पर दस आएगा, तेरह से इसको मल्टीप्लाई करोगे ninety one, ninety one plus इतना करोगे तो एक सौ चार, एक सौ एक आएगा, one zero one four double zero. तो यही है इस सवाल का सही उत्तर। तो partnership के जो सवाल है वो कहीं ना कहीं कभी-कभी कैलकुलेटिव आते हैं, लेकिन कैलकुलेटिव आ गया है तो इसको छोड़ना नहीं है, आसान ही होता है, थोड़ा सा कैलकुलेशन रहता है, लेकिन इतना भी ज्यादा कैलकुलेटिव नहीं है कि आप उसको एग्जाम में स्किप कर दें, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल के लिए मेंटली प्रिपेयर होकर ही आपको एग्जाम में जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन में आ चुका है। तो यहां दिया हुआ है कि ABC started a business with their capitals in the ratio two is to three is to five. A increased his capital by 50% after 4 month, B decreased his capital by thirty three one by three percent after 6 months, C withdrew 50% of his capital after 8 months from the start of the business. If the total profit at the end of the year was 86,800, then what is the difference between the share of A and B in the profit? ठीक है, तो देखिए सवाल में दिया हुआ है यहाँ पर तीनों कुछ ना कुछ, यहाँ पर कोई कम कर रहा है तो कोई ज्यादा कर रहा है अपने निवेश को, ठीक। जैसे कि बात करते हैं ए की, तो ए बी और सी ने सबसे पहले तो two ratio three two five में निवेश किया था। चार महीने के बाद जो है यहां से दिया हुआ है चार महीने के बाद, चार महीने के बाद ए क्या करता है, अपनी पूंजी में से 25% की वृद्धि कर देता है, ठीक है, बढ़ा देता है। और बी क्या करता है, तो छह महीने के बाद thirty three one by three percent जो है बढ़ा देता है ये भी। लेकिन सी क्या करता है, आठ महीने के बाद 50% पूंजी को वापस ले लेता है। तो यदि वर्ष के अंत में जो profit हुआ वो इतने का था, तो लाभ का, लाभ में ए और सी के बीच का अंतर क्या है निकालना है। तो देखिए फिर से यहां पर मैं लिखता हूं ए है, बी है और सी है। तो जब भी इस तरीके का सवाल दिया हो तो हम यहां पर डायरेक्टली investment इनटू टाइम लिखेंगे और उसको जोड़ेंगे। तो सबसे पहली बात ए बी और सी की बात करें तो ए ने दो का investment, बी ने तीन का और सी ने पांच का investment किया था। लेकिन यहां पर ऐसा investment करने के बाद यह दिया है कि ए ने चार महीने के बाद 50% investment बढ़ा दिया, तो ये चार महीने के लिए। और क्योंकि हमारा जो लाभ है वो लाभ कब कैलकुलेट हो रहा था, तो एंड ऑफ द ईयर में, ठीक, वर्ष के अंत में। वर्ष के अंत का मतलब है एक वर्ष में आपका profit कैलकुलेट हो रहा है, तो पूरे के पूरे बारह महीने के लिए जो है यहां पर टोटल टाइम होगा। अगर चार महीने गए तो आने वाले आठ महीने में बी अपनी पूंजी को पचास परसेंट बढ़ाएगा। फिफ्टी परसेंट बढ़ाने का मतलब क्या है, फिफ्टी परसेंट बढ़ाने का मतलब है इस दो को पचास परसेंट बढ़ाना, इसका पचास परसेंट एक होता है तो पचास परसेंट बढ़ाओगे तो यहां पर तीन वैल्यू हो जाएगा ये, ठीक। तो ये हो गया ए का profit कैलकुलेट इस तरीके से होगा। बी जो है छह महीने तक यही रखेगा और छह महीने के बाद अगर टाइम की बात की जाए तो फिर से छह महीने बचेंगे। और आने वाले छह महीने में बी क्या कर रहा है, अपने profit का thirty three one by three percent बढ़ा रहा है। थर्टी थ्री वन बाय थ्री का मतलब होता है एक तिहाई। अगर एक तिहाई बढ़ा रहा है मतलब तीन का एक तिहाई बढ़ाएगा, मतलब थ्री में प्लस वन करेगा तो यहां पर फोर आ जाएगा, ठीक।
सी की बात करते हैं तो सी 8 महीने के लिए तो कुछ नहीं किया, यानी कि 8 महीने तक उसका profit इसी पर कैलकुलेट होगा। आने वाले जो टाइम है, आने वाले 4 महीने में ये अपनी 50% पूंजी को निकाल देता है, यानी अगर इसमें से आप 4 बाहर निकाल लेंगे तो यहां पर कितना बचेगा, 2.5 बचेगा, क्योंकि ये 50% निकाल रहा है। अगर इसका आधा करें तो 2.5 आएगा, 2.5 निकाल दिया तो बचेगा भी 2.5, और ये लगभग 4 महीने के लिए यहां से चलने वाला है, ठीक। चलिए अब इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। ये आपका हो जाएगा 8, 8 प्लस 24 करोगे तो 32 आएगा, 32, ठीक। इसकी बात करते हैं तो 18, 18 प्लस यहां से 24 करोगे तो टोटल यहां पर 42 आएगा, ठीक। लास्ट वाले में 40 है, 40 प्लस 10 करोगे तो यहां पर 50 आ रहा है कहीं ना कहीं, ठीक, 50। अब इस रेशियो में अगर कुछ चीजें कट रही है तो उसको हम काट के थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्योंकि इतने सारे कॉम्प्लिकेटेड वैल्यूज से और ज्यादा कैलकुलेशन ज्यादा बढ़ेगा। तो इसको सिक्सटीन इस टू मैं लिख सकता हूँ, सिक्सटीन रेशियो, ठीक है, इक्कीस रेशियो पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। इस रेशियो में हमारा profit जाना है। अब सवाल ये बनता है कि हमें ए और सी के profit का अंतर निकालना है, तो ए और सी के profit का जो अंतर है वो कैसे निकलेगा, इस चीज को भी हम कवर कर चुके हैं। 25 और 16 का डिफरेंस 9 डिवाइडेड बाय तीनों को जोड़ना है, यानी कि 25 में यदि मैं 16 जोड़ूं तो 41 आएगा, 41 में इस 21 को जोड़ूं तो 62 आएगा। मल्टीप्लाइड बाय जो टोटल वैल्यू है वो है हमारा 86,800, मतलब यहां पर मैं 86,800 को एक बार मल्टीप्लाई कर लेता हूं, ठीक है। तो अब इसको कैलकुलेट करने की हम कोशिश करते हैं, तो यहां से 62 से काटेंगे तो एक बार 62 माइनस करने पर यहां पर जो वैल्यू बच रहा है ये आपका 4 आएगा और यहां से आपका 2 आएगा, 248 आ रहा है कहीं ना कहीं। तो 248 का मतलब आप अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो वैल्यू है आपका 62 का 4 टाइम्स हो रहा है, 62 का 4 टाइम्स, ठीक है। तो यहां से 4 बार जाएगा, मतलब 1400 से पूरी तरह से ये 62 जो है इसको काट देगा, ठीक। तो 1400 बन गया। तो 9 से अगर मल्टीप्लाई करोगे 14 को तो कहीं ना कहीं 126 आएगा और आगे के दो जीरोस और लिख जाएंगे, यानी कि जो आंसर है वो कहीं ना कहीं ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। डिजिटल सम से भी आप देख सकते थे 9 है, तो डिजिटल सम जैसे ही 9 बन गया तो ऑप्शन केवल वही सही होगा जिसमें डिजिटल सम 9 आ रहा है। तो ना 7 ना ये ना ये, केवल एक ही ऑप्शन है जिसमें डिजिटल सम 9 बन रहा है, वहां से भी आप इसको विदाउट कैलकुलेशन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। A invested 8 lakh rupees, started a business and he withdraws half of his capital after every 4 months. B joined the business 2 months later. A started, after A started with a capital of 9 lakh and withdraws one third the capital after every 5 months. After 5 months, C joined the capital with rupees 4 lakhs and 4 months after B joins, he increases the capital by 50% after every 2 months. If the difference between the profit earned by B and C at the end of the year was 74,000, then find the profit earned in an year.
तो यहां से सवाल इस कुछ इस तरीके से है, दिया हुआ ए ने 8 लाख रुपए का निवेश किया था, किसी व्यापार की शुरुआत किया और वह 4 माह के बाद अपनी पूंजी का आधा हिस्सा निकाल लेता है। बी ए के व्यापार शुरू करने के बाद 2 महीने के बाद 9 लाख रुपए का निवेश करता है और 5 महीने के बाद अपनी पूंजी का एक तिहाई कर देता है। बी आने वाले 4 माह के बाद सी, बी के आने के 4 माह के बाद सी जो है वो 4 लाख रुपए का निवेश करता है और हर 2 महीने के बाद अपनी पूंजी का को 50% से बढ़ा देता है। यदि एक वर्ष के बाद, तो एक वर्ष के बाद हमारा जो कैलकुलेशन हो रहा है यानी टाइम जो है एक ईयर का, इसके ऊपर ध्यान जाना बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चेंजेस हो रही है टाइम और investment के रिलेटेड, ठीक है। बी और सी के हिस्से में आए लाभ का जो अंतर है वो 74,000 है। तब ज्ञात करना है कि वर्ष के अंत में कुल लाभ कितना हुआ था, ठीक है। तो यहां पर 3 लोग हम यहां पे लिख लेते हैं, ए है, फिर एक बी है और तीसरा सी है, ठीक। अब यहां से investment की अगर हम बात करते हैं डायरेक्टली हम क्या करेंगे तो investment इनटू टाइम करेंगे क्योंकि यहां पर दो, दोनों चीजें चेंज हो रही है। तो स्टार्ट करते हैं ए से। ए ने 8 लाख के investment के साथ शुरुआत किया था और बी ने जो investment की शुरुआत की थी बी 9 लाख के साथ आया था, 9 लैक्स, ठीक। टाइम के बारे में देखेंगे। और साथ में सी जो है वो 4 लाख रुपए जो है उसके साथ इसने सी ने एंट्री ली थी। लेकिन अब थोड़ा सा टाइम के ऊपर ध्यान देना जरूरी है। सबसे पहली बात, ए जो है 8 लाख के साथ यहां पर जाता है और ही withdraws half the capital after every 4 months. अब जब हम यहां पर 12 महीने की बात कर रहे हैं, 12 महीने, तो ये 4-4 महीने के बाद अपने विड्रॉ करता है कैपिटल, मतलब इस 12 महीने को 4 महीने, 4 महीने, 4 महीने, 3 हिस्से में बांटना होगा। तो पहले 4 महीने में इसका हिस्सा इतना ही रहेगा 8 लाख का, और हर 4 महीने के बाद अपने हिस्से का आधा वो निकाल लेता है, विड्रॉ कर लेता है, मतलब इसका आधा निकालेगा तो अब उसके पास 4 लाख बचेगा 4 महीने के लिए, और फिर से इसका आधा निकाल देगा, मतलब अभी 4 लाख था, इससे आधा और निकालेगा तो अब उसके पास 2 लाख बचेंगे अगले 4 महीने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इस तरीके के सवाल को हैंडल करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बी के बारे में डिस्कशन करेंगे। बी जो है join the business 2 months after A. अब देखिए पूरे के पूरे एक साल के लिए ए था, अगर बी अपने बिजनेस में आ रहा है 2 महीने के बाद, मतलब माइनस टू करना होगा, बी इस बिजनेस में 10 महीने के लिए रहता है। इस 10 महीने में भी ये दिया हुआ है कि बी जो है वो 9 लाख के साथ निवेश करता है और एक तिहाई कैपिटल को 5 महीने के बाद निकाल देता है। मतलब इस 10 महीने में भी बी का जो हिस्सेदारी है वो पहले 5 महीने में नौ, 9 लाख था, अगले 5 महीने में उसने एक तिहाई निकाल दिया। एक तिहाई निकालने का मतलब है 9 लाख का 1/3, एक तिहाई, 1/3 ऑफ 9 लाख इज 3 लाख। अगर वो 3 लाख रुपए निकाल देता है तो अब बिजनेस में जो पैसे रहेंगे वो रहेंगे 6 लाख रुपए, यानी यहां पर 6 लाख रुपीस रहेगा अगले 5 महीने के लिए, ठीक। चलिए ए और बी के टाइम का भी बात हमने कर लिया। अब आते हैं सी में।
सी की हम बात करते हैं तो C joins the business with rupees four lakhs after four months after B joins, यानी चार महीने के बाद टोटल, यानी कि बी तो दस महीने था, इसमें भी अगर चार महीने के बाद आ रहा है सी, मतलब सी बिजनेस में रहेगा कितने देर, तो छह महीने रहेगा। इस छह महीने में भी दिया हुआ है B joins with four lakhs and increases fifty percent of his capital after two months. मतलब ये जो छह महीने हैं, इस छह महीने में बी के दो दो महीने में आपका investment चेंज होगा, यानी पहले दो महीने में इसका चार लाख रहेगा, अगले दो महीने में कुछ और, और आखिरी के दो महीने में फिर से कुछ और रहेगा, क्योंकि टोटल छह महीने थे सी का टोटल टाइम, और हर दो महीने के बाद ये अपने कैपिटल को चेंज कर रहा है, तो यहां पर two into two into two करके अलग-अलग कैपिटल हमें निकालना होगा। क्लियर है? अब देखिए यहां से आपको क्या करना है, यहां से आपको निकालना है सबसे पहली बात कि इसने अगर हर महीने के बाद अगर 50-50% बढ़ा रहा है, मतलब यहां से 50% बढ़ाओगे तो ये दो लाख हो जाएगा, इसमें दो पचास पर सॉरी पचास परसेंट बढ़ा रहा है बोला गया ना, एक मिनट, यहां पर बोला गया है कि हर 50-50% से ये बढ़ा रहा है हर दो महीने के बाद, ठीक, इंक्रीज बोल रहा है, ठीक है ना, तो यहां पर हर 50% से ये बढ़ा रहा है हर दो महीने के बाद, मतलब इसका 50% कितना होता है, दो होता है, तो इसका 50% यानी दो लाख से बढ़ाओगे तो ये छह लाख का investment रहेगा अगले दो साल के लिए, अगले दो महीने के लिए। फिर इस छह का 50% होता है थ्री, तो अब फिर से थ्री लाख से बढ़ेगा तो आखिरी के दो महीने में इसका जो है वो नाइन लाख रहेगा। अब इसको कैलकुलेट करिए, यहां से अब तीन व्यक्ति हैं, ए है, बी है और सी है। इनके डायरेक्ट profit की अगर मैं बात करूं तो देखिए ये चार इंटू आठ है, चार इंटू दो चार है, चार इंटू दो है, तो इस चार को पूरा कॉमन ही क्यों ना निकालने, हमको जोड़ना ही तो है। तो इस चार को कॉमन निकालेंगे तो आठ प्लस चार प्लस दो हो गया यहाँ पर चौदह, चौदह इंटू चार करोगे तो फिफ्टी सिक्स का शेयर आ रहा है यहाँ पे ए का। बी में आते हैं तो बी में यहाँ पांच इंटू नौ है और पांच इंटू छह है, तो पांच को कॉमन निकालोगे तो पंद्रह आएगा, पंद्रह इंटू पांच यानी सेवेंटी फाइव यहाँ पे हो गया बी का शेयर। सी की यदि मैं बात करता हूं तो सी का यहाँ टू इंटू फोर है, टू इंटू सिक्स है और टू इंटू टू नाइन है। दो को कॉमन निकालेंगे तो सिक्स इंटू फोर हो गया, सिक्स प्लस फोर हो गया टेन प्लस नाइन यानी उन्नीस आ गया। उन्नीस इंटू दो करोगे तो थर्टी एट का जो है आपका शेयर है सी का, ठीक। अब मैं इन सारी चीजों को हटा देता हूं जिससे जिससे थोड़ा स्पेस भी बने, और मैंने कैलकुलेशन कैसे किया एबीसी के investment का ये आपको समझ में आया होगा। profit इस, इस हिसाब से जाना चाहिए। अब यहां दिया हुआ है कि बी और सी के पास जो profit आया उसका जो अंतर है वो, वो है सेवेंटी फोर थाउजेंड। तो हम देख लेते हैं कि हमारे हिसाब से जो investment यानी डिफरेंस आया इन दोनों में, इन दोनों में जो डिफरेंस है वो है थर्टी सेवन का, और थर्टी सेवन का वैल्यू इतना दिया हुआ है मतलब सेवेंटी फोर थाउजेंड। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ मल्टीप्लीकेशन जो फैक्टर है वो है दो हज़ार का, यानी हमारे रेशियो में जो भी वैल्यू है उसमें दो हज़ार मल्टीप्लाई करोगे तो profit कितना हो रहा है ये निकल के आ जाएगा। अब दिया हुआ है find the total profit earned in the year, पूरे साल में कितना profit हुआ।
तो कुछ नहीं करना है, तीनों को जोड़ लेते हैं, क्योंकि तीनों का कंबाइंड profit जो है वो यहाँ पर 75 प्लस 56 प्लस इतना है। तो 5 प्लस 6 11 प्लस 8 करोगे तो 19 आएगा, 19 यहाँ पर आ गया, मतलब ये हो गया आपका 10 प्लस 16, मतलब 169 जो है टोटल हमारे पास profit हो रहा था। इसमें यदि मैं 2000 से मल्टीप्लाई करूं तो कहीं ना कहीं हमारा जो है डी ऑप्शन ही सही होगा, यही इसमें सही बैठ रहा है, ठीक। यहाँ पे 18 आएगा और 32 प्लस 1 यानी 33 और 3 बार 0, यही आएगा वैल्यू तीन लाख अड़तीस हजार रुपये, ठीक है। तो आशा करता हूं कि अब आपको समझ में आने लगा होगा कि अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग investment हो रहा है, कोई व्यक्ति अपना 50% बढ़ा रहा है या 30% कम कर रहा है या किसी भी तरीके का सवाल दिया हुआ है partnership से, तो आपसे जरूर बनना चाहिए, ठीक है। अब कुछ सवाल और मैं आपको करवाऊंगा प्रैक्टिस शीट के जरिए इस पैटर्न का। चलिए अब हम आते हैं कुछ अलग पैटर्न के सवाल देखते हैं। यहां पर अब हमें निकालना है कि यहां पर बी का कैपिटल क्या था, बी का यहां पर जो निवेश थी वो कितने की थी, अब हमें ये निकालना है। तो देखिए अभी तक हम जो सवाल देख रहे थे इससे थोड़ा सा हटके ये सवाल है। हटके इसलिए है क्योंकि यहां पर अब हमें जो कैलकुलेट करना है वो profit की बारी नहीं है, यहां पर investment की बारी है कि investment जो हुआ बी का वो कितना था। तो देखिए कॉन्सेप्ट जो है वो चेंज नहीं होता है, सवाल बनाने का तरीका बदल जाता है, लेकिन कॉन्सेप्ट को आप पकड़ के रखेंगे तो हर तरीके के सवाल आपसे बनेंगे। यहां देखिए क्या दिया हुआ है, A started a business with seven thousand rupees. तो ए और बी ने यहां पर मान लेते हैं ए ने 7000 का investment किया, बी ने कुछ investment किया जो हमें निकालना है। 5 महीने के बाद after 5 months B joined as a partner, after an year the profit was in the ratio two is to seven. तो देखिए यानी कि ये पूरे के पूरे 12 महीने के लिए रहेगा, investment इनटू profit की बात करें तो, investment इनटू टाइम की बात करें, लेकिन बी जो है वो बी 7 महीने के लिए रहेगा, क्योंकि बिजनेस जो चला वो बिजनेस तो चला पूरे के पूरे 12 महीने के लिए, एक साल के लिए, जिसमें से 5 महीने के बाद अगर बी जा रहा है मतलब बी बिजनेस में कितने देर रहेगा तो 7 महीने के लिए रहेगा, ठीक है। अब ये है profit का जो रेशियो है वो हमारे हिसाब से टू इस टू थ्री है, तो ये टू इस टू थ्री के रेशियो में होना चाहिए। तो ये वाला रेशियो, ये वाला रेशियो दोनों के दोनों इक्वल है। अगर ये दोनों के दोनों इक्वल है तो मैं डायरेक्टली इसको इक्वेट कर देता हूं डिवाइड करके, क्योंकि ये रेशियो और ये रेशियो बराबर थे। profit का रेशियो टू इस टू थ्री था और हम जानते हैं कि profit का रेशियो जो होता है वो investment इनटू टाइम के रेशियो में होता है। तो इसका investment इनटू इसका टाइम मल्टीप्लाइड बाय इसका investment इनटू इसका टाइम। अब इसका investment नहीं दिया था तो यहां से हमारा जो investment था बी का वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करके बताइए आंसर कितना आ रहा है। यहां से अगर कैलकुलेट करने की बात करें तो 7 जो है इसको काट देगा 1000 बार, 2 से इसको काट देंगे तो 6 आएगा, 6 इंटू तीन होता है 18, 18 इंटू यहां पर 1000 है तो 18,000 जो है बी का investment हो जाएगा यहां से, ठीक है। तो D is the correct answer for this question. I hope ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुछ और पैटर्न सिमिलर पैटर्न में देखेंगे हम।
यहां दिया हुआ है A invested two lakh fifty thousand more than B in a business, B invest his capital for, for 4.5 years while A invests his capital for 6 more months than B. Out of the total profit of two, two lakh seventy-two thousand, the share of B was 68,000 less than the share of A. Then find the capital invested by A. देखिए बहुत सारे यहाँ पर बातें लिखी हुई है, समझने की कोशिश करिए, समझने के बाद सवाल आसान हो जाता है। फिर से आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं कैपिटल यानी कि investment रिलेटेड सवाल हमने लिया हुआ है एक और यहाँ पे। तो अगर आपके पास investment का रेशियो है आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं कि investment ए का कितना हुआ, क्योंकि यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन दिया हुआ है investment से रिलेटेड। तो मोटे तौर पे जब इस सवाल को सॉल्व करना है तो हमें क्या-क्या दिया हुआ है। सबसे पहली बात हमें दिया हुआ है कि सबसे पहली बात यह है कि ए जो है उसका investment बी से इतना ज्यादा है, मतलब ए का जो investment है वो बी के investment से कितना ज्यादा है, तो 2.5 लैक्स ज्यादा है, ठीक। तो अगर मेरे पास investment of A, I A I B, इसको लिख लेते हैं आई ए आई बी, ठीक है, investment ऑफ ए और investment ऑफ बी का यदि रेशियो भी मुझे मिल जाए तो काम बहुत आसान रहेगा, कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूंगा कि investment के रेशियो तक मैं पहुंचूं। एक बार investment का रेशियो आ गया तो कहीं ना कहीं सवाल बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो investment के रेशियो के लिए हमारे पास दिया हुआ है टाइम का रेशियो, ए और बी के टाइम का रेशियो हमें दिया हुआ है। कह रहा है कि बी ने जो investment किया था वो साढ़े चार साल के लिए यानी 4.5 इयर्स के लिए किया था, और साथ में ये दिया हुआ है ए ने अपने investment को 6 मोर मंथ के लिए किया था, 6 ज्यादा महीने के लिए। अब 6 महीने मतलब आधा साल, 4.5 इयर्स के लिए तो बी ने किया, और ये 0.5 इयर्स ज्यादा कर रहा है, मतलब ये 5 इयर्स के लिए करेगा investment. तो रेशियो की अगर मैं बात करूं तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई या 0.5 से काट के इन दोनों का जो रेशियो है उसको लिख सकते हैं टेन इस टू नाइन का। तो टाइम का रेशियो हमारे पास आ गया टेन इस टू नाइन का। तो मैं यहां पर इसको एक बार और हटा के लिख लेता हूं, रेशियो ऑफ जो टाइम है वो है ten is to nine, ten is to nine, ठीक है। profit का रेशियो अब हमारे पास निकालना बस है। अगर profit का रेशियो भी हम निकाल लें तो बहुत आसान हो जाएगा कि हमारा investment का रेशियो क्या है, इसको फाइंड करना। तो आते हैं थोड़ा सा profit के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं कि profit कैसे बढ़ रहा है। टोटल profit हमें दिया हुआ है कि टोटल profit जो जाना है वो है 2,72,000 का। तो 2,72,000 का टोटल profit हमें बांटना है दोनों में, जिसमें से बी को जो है इतना कम मिलेगा, मतलब बी को जो है ए से 68,000 कम मिलेगा। तो मैं क्या करूंगा, इस डिफरेंस का और टोटल profit का एक बार रेशियो देख लेता हूं। जैसे ही मैं डिफरेंस का और टोटल profit का रेशियो देखूं तो ये 1000 से 1000 कट जाएगा, 68 का जस्ट 4 गुना हो रहा है, मतलब अगर ये माइनस वन है तो टोटल profit 4 है, मतलब कि टोटल profit अगर 4 रुपया होता तो बी को 1 रुपया कम मिलता। कहने का मतलब टोटल profit का रेशियो हो जाएगा यहां पर 2.5 रुपया और यहां पे 1.5 रुपया, 1.5। क्योंकि देखिए अगर मैं 2.5 और 1.5 को जोड़ रहा हूं तो 4 बन रहा है, और 2.5 और 1.5 को माइनस कर रहा हूं तो यहां पर 1 हो रहा है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ने ऐसे लिख कैसे दिया कि अगर टोटल 4 है और डिफरेंस 1 है तो एक को 2.5 दूसरे को 1.5 मिलना चाहिए। ये कैलकुलेशन कैसे हुआ उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा यहां बता देता हूं, ठीक है।
जब भी हमारे पास इस तरीके का इक्वेशन होता है कि दो वैल्यू का डिफरेंस हमारे पास है एक का और दो वैल्यू का सम हमारे पास है चार का, यही है ना। ए बी का जो सम है वो चार रुपया, ये टोटल दिया हुआ है, और ए बी का जो डिफरेंस है वो एक रुपया, ये भी हमें दिया हुआ है। तो कभी भी इस तरीके का इक्वेशन सॉल्व करना है तो जो बड़ा वैल्यू है ना उसको निकाल के डिफरेंस दे देना। मतलब ये डिफरेंस एक का था तो चार में से एक निकाल के आप दे दोगे ए को। तो मैंने क्या किया, चार में से एक ए को दे दिया। अब जब चार में से एक ए को दे दिया तो उतनी लीड जो थी, डिफरेंस की जो लीड थी वो ए में बन गई। बचा हुआ क्या है इसमें, तीन बचा हुआ है। इस तीन को बराबर बराबर हम दे देंगे, मतलब यहां पर भी 1.5 और यहां पर भी 1.5। तो पहले से इसके पास 1 था, इसमें 1.5 अब और दोगे, इसका मतलब यह है कि 1.5 1.5 में अंतर नहीं है। अंतर जो आना था वो मैंने पहले ही दे दिया एक, और जो डिफरेंस अब एक देने के बाद जो बचा वैल्यू तीन, इसको बराबर बराबर बांट लेते हैं तो जो डिफरेंस है वो भी मेंटेन हो जाएगा, जो सम है वो भी मेंटेन हो जाएगा। इस तरीके के छोटे छोटे कैलकुलेशन ट्रिक्स हमें पता होना चाहिए। तो 2.5 यहाँ पे और 1.5 यहाँ पे। अब इससे क्या हुआ, मेरे पास profit का रेशियो आ गया, मेरे पास टाइम का रेशियो आ गया। अगर profit का रेशियो है, टाइम का रेशियो है, तो investment का रेशियो निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो चलिए आइए इसको देखते हैं। ढाई और डेढ़ का रेशियो क्या हो जाएगा। आप लोग देख रहे हैं कि अगर इसे मैं 25-15 बनाऊं तो कोई बात नहीं है क्योंकि दोनों रेशियो है, तो इसे हम 25 और 15 भी लिख सकते थे तो भी उसमें रेशियो मेंटेन रहेगा। और अगर मैं 5 से काट लूं तो इसको 5 रेशियो 3 भी लिख सकते हैं। तो profit का रेशियो भी है हमारे पास। बताइए अब investment का रेशियो कैसे निकलेगा। हम जानते थे कि अगर investment दिया है और टाइम दिया है तो profit का रेशियो कैसे निकलता है, लेकिन अब इस सवाल में हमारे पास profit का रेशियो और टाइम का रेशियो है, तो बताइए investment का रेशियो कैसे निकलेगा। सिंपल सी बात है, investment जो होगा वो हो जाएगा profit divided by time, profit का रेशियो डिवाइडेड बाय टाइम का रेशियो। तो डायरेक्टली आप क्या लिखेंगे कि यहां पर आपके पास profit था 5 का, डिवाइडेड बाय 10 से करेंगे तो वन बाय टू का रेशियो बनेगा। यहाँ पे आपके पास profit था 3 का, डिवाइडेड बाय 9 करोगे तो वन बाय थ्री का रेशियो बनेगा, मतलब one by two is to one by three. इस तरीके के रेशियोज को कैसे हैंडल करना है भरपूर मात्रा में हम देख चुके हैं पहले रेशियो में। तो 3 यहाँ आ जाएगा, 2 यहाँ पे आ जाएगा, मतलब profit का जो रेशियो है वो है थ्री इज टू टू का, सॉरी profit नहीं, investment का रेशियो। तो अब देखिए investment of A ratio investment of B जो है ये थ्री इज टू टू के अनुपात में है। और सवाल में दिया हुआ है कि ए ने 2.5 लाख रुपए ज्यादा investment किया था बी से, तो यहां पर जो एक का जो डिफरेंस है वो एक का वैल्यू कितना है, तो 2.5 लैक्स का है। अब सवाल था कि बी की निवेश राशि कितनी है निकालना है, then find the capital invested by, अच्छा ठीक है, तो यहां पर इंग्लिश में दिया हुआ है ए का investment निकालना, हिंदी में दिया हुआ है बी का, तो इसको करेक्ट कर लेते हैं, इसको ए का investment लिख लेते हैं, ठीक है। ए की निवेश राशि निकालनी है तो बताइए यहां से ए की निवेश राशि कितनी है, तो 3 है, 3 बराबर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 7.5 लाख, क्योंकि अगर एक बराबर 2.5 लाख है तो 3 बराबर 7.5 लाख हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है Raghu began a business by with investment of rupees 800 and was joined by Nitin after with rupees 600। When did Nitin join if the profit was in the ratio four is to one? मतलब देखिए हमारे पास investment का रेशियो है रघु का और नितिन का। रघु ने 800 रुपए लगाए और नितिन ने 600 रुपए लगाए, तो eight hundred is to six hundred का रेशियो, जिसको मैं काट करके लिख सकता हूं फोर इज टू थ्री का रेशियो। दूसरी बात हमें दिया हुआ है profit का रेशियो। profit का रेशियो जो है वो फोर इज टू वन का है, तो फोर इज टू वन का profit का रेशियो हो गया। अगर हमारे पास profit है और investment है तो टाइम का रेशियो कैसे निकलेगा, profit डिवाइडेड बाय investment. क्योंकि हम ये जानते हैं कि profit का रेशियो निकालने के लिए हम क्या कर रहे थे, investment मल्टीप्लाइड बाय टाइम कर रहे थे। अब जब टाइम निकालने की बारी आएगी तो क्या होगा, profit डिवाइडेड बाय investment हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने शुरुआती तौर पे केवल profit के क्वेश्चन लिए जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर investment और टाइम का क्वेश्चन आ गया तो भी हमें कैसे हैंडल करना है ये आपको समझ में आने लग गया होगा, क्योंकि पिछले दो सवाल मैंने investment रिलेटेड लिए, अब यहाँ पर टाइम रिलेटेड है। तो profit डिवाइडेड बाय investment करोगे तो यहाँ फोर बाय फोर आएगा, यहाँ पे वन बाय थ्री आएगा। मतलब ये 4 से 4 कट गया, इस 3 को यहाँ लाना पड़ेगा, मतलब जो टाइम का रेशियो है वो है थ्री रेशियो वन का। तो ए बी के टाइम का रेशियो थ्री टू वन का है। अब सवाल थोड़ा समझिए, रघु ने बिजनेस को शुरुआत किया था और profit जो है साल के अंत में कैलकुलेट हुआ था और कुछ समय के बाद नितिन इसमें आया था। मतलब देखिए इसका मतलब यह हुआ कि रघु तो पूरे के पूरे 12 महीने के लिए रहेगा, 12 मंथ्स, यानी कि अगर रघु स्टार्टिंग से आखिरी तक है बिजनेस में तो रघु तो पूरे के पूरे 12 महीने रहेगा, क्योंकि जो आपका टाइम जो कैलकुलेट हो रहा है profit वो वर्ष के अंत में हो रहा है। दूसरी बात, अगर ये 3 बराबर 12 है तो 1 बराबर 4 मंथ्स होगा। यहां पर गलती से भी आप 4 मंथ्स को मार्क करके आंसर में आगे मत बढ़ जाना। सवाल हमेशा ध्यान रखना, टाइम रिलेटेड सवाल में दो तरीके के प्रश्न बनते हैं, एक निवेश कितने महीने के लिए किया गया या कितने समय के लिए किया गया, दूसरा यह भी पूछा जाता है कि कितने समय के बाद वो व्यक्ति ज्वाइन किया। तो ये दूसरा सवाल है, यानी कि कितने समय के बाद व्यक्ति ज्वाइन किया। देखिए यहां पर हमें निकालना था नितिन व्यापार में शामिल कब हुआ, ये हमें निकालना है। ठीक है, व्हेन डिड नितिन ज्वाइन हमें निकालना है। तो बिजनेस में, इस बिजनेस में नितिन 4 महीने के लिए था। ये जो टाइम होता है कि पैसे को कितने समय के लिए लगाया जा रहा है, तो अगर वो 4 महीने आ रहा है यानी नितिन यहां पर 4 महीने के लिए था, ये हमारा यहां पर बताया गया है। लेकिन हमें ये निकालना था कि बिजनेस में नितिन कितने समय के बाद आया। तो जाहिर सी बात है अगर 12 महीने के लिए बिजनेस चल रहा है और नितिन बिजनेस में 4 महीने के लिए था, इसका मतलब ये 8 महीने के बाद आया होगा, तो हमारा जो उत्तर है वो सी रहेगा। After six months, sorry eight months he had join. तो इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, अब यहाँ पे आपको डायरेक्टली निकालना है then how much time the B investment money was use. तो पिछले सवाल में अगर ये पूछा जाता कितने समय के लिए बी ने अपनी पूंजी को निवेश किया था, तो यहाँ पर डायरेक्टली पिछले सवाल के हिसाब से उत्तर जो है वो 4 मंथ्स होता, लेकिन कितने समय के बाद आया तो यहाँ पे थोड़ा सा चौकन्ना रहना इस तरीके के सवाल में, ठीक। चलिए क्या क्या दिया हुआ है, ए और बी है। ए और बी ने अपना जो investment किया वो investment किया फोर्टीन इज टू फिफ्टीन के रेशियो में, और profit जो आया, profit आया टू इज टू फाइव के रेशियो में, ठीक है। तो profit का रेशियो है हमारे पास, लाभ का अनुपात है और निवेश की भी राशि हमारे पास है। यदि ए ने अपने investment को 3 महीने के लिए किया था तो ए का investment टाइम दिया हुआ, तो पहले टाइम का रेशियो क्या है वो देख लेते हैं। टाइम का रेशियो पहले देख लेते हैं। टाइम का रेशियो हो जाएगा profit यानी कि 2 डिवाइडेड बाय investment यानी कि 14, यहाँ पे 5 डिवाइडेड बाय 15, ठीक है। मतलब जो रेशियो बन रहा है वो क्या रेशियो बन रहा है, यहाँ पे वन बाय सेवन आएगा और यहाँ पे वन बाय थ्री आएगा। मतलब जो रेशियो आया वो क्या आया, 3 यहाँ पे 7 यहाँ पे, तो ये बन जाएगा थ्री इज टू सेवन का। सवाल में दिया था कि ए 3 महीने के लिए था और हमारे हिसाब से जो है ए वो 3 यूनिट्स के लिए, मतलब 3 बराबर 3 महीना, तो ये 7 बराबर भी क्या रहेगा, तो 7 बराबर 7 मंथ रहेगा। तो डायरेक्टली आप यहाँ पर बी जो था वो 7 मंथ्स के लिए अपने पैसे को लगाया था इस investment में, इस चीज को आप यहाँ पे नोट डाउन कर, कर, कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a partnership A invests 1/6 of the capital for 1/6 of the time, B invest 1/3 of the capital for 1/3 of the time, C invest rest of the capital for whole of the time, ठीक है। तो ए जो है वो शेयर को, ए का शेयर कितना होगा अगर profit 2300 रुपया का हो रहा है। साझेदारी में ए जो है 1/7 समय के लिए अपनी पूंजी को एक बटे सात छह समय के लिए करता है, यानी पूंजी का 1/6 करता है निवेश, ठीक है, और साथ में समय का भी 1/6 समय के लिए करता है ए। बी की बात करें तो 1/3 पूंजी 1/3 समय के लिए निवेश करता है और साथ में सी जो है शेष पूंजी को पूरे समय के लिए निवेश करता है। कुल लाभ जो हो रहा है वो हो रहा है आपके 2300 रुपए का, तो कुल लाभ में से ए का हिस्सा कितना होगा ये हमें निकालना है यहाँ पे। तो अगेन यहाँ पर आपका जो है रेशियो होना चाहिए investment का और टाइम का। तो कहीं ना कहीं ये टाइप 1 क्वेश्चन है जहां पे हमने profit से रिलेटेड सवाल देखा था, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर जो टोटल profit है वो 2300 का है। तो आइए इसको सॉल्व करेंगे, कोशिश करते हैं। यहाँ पर ए बी सी दिया हुआ है, ए है, बी है और सी है, 3 लोग हैं, ठीक है। investment की अगर हम बात करें और टाइम की अगर हम बात करें तो investment सबसे पहली बात यहाँ पर एक बार 1/6 ऑफ investment करना है हमें, 1/6 ऑफ टाइम भी करना है, 1/3 ऑफ investment भी करना है और 1/3 ऑफ टाइम भी करना है। तो 6 और 3 से कटने वाला जो नंबर है वो 6 मैं यहाँ ले लेता हूँ, इसको investment को मैं ले लेता हूँ 6 यूनिट, टाइम को भी मैं ले लेता हूँ 6 यूनिट, ठीक।
तो ए ने जो investment किया वो वन सिक्स्थ किया था, तो वन सिक्स्थ ऑफ सिक्स करोगे तो यहां पर वन आएगा। बी ने जो किया था investment वो वन थर्ड किया था, तो इसका वन थर्ड करोगे तो दो आएगा। छह में से एक गया और दो गया तो बचा कितना, तो तीन बचा, यानी कि सी का investment थ्री हो जाएगा। टाइम की बात करें तो ए ने जो investment किया था वो one sixth of the time यानी वन यूनिट के लिए किया था। बी ने जो investment किया था वो वन थर्ड के लिए किया था, यानी कि दो यूनिट के लिए किया था। और सी ने पूरे के पूरे समय के लिए investment किया था, तो यहां पर पूरा का पूरा समय यानी सिक्स। ध्यान इस बात का दीजिएगा कि एक प्लस दो प्लस तीन जो है टोटल investment के बराबर होगा। investment शेयर नहीं किया जा सकता, साइमल्टेनियसली कोई investment नहीं कर सकता। तो टोटल investment जो होता है वो ए के investment प्लस बी के investment प्लस सी के investment के बराबर होगा। लेकिन टाइम जो होता है ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि ये जिस समय में आया और ये जिस समय में था और ये जिस समय में था, तो तीनों बराबर बराबर एक साथ भी आ सकते हैं, एक साथ जा भी सकते हैं। तो ये इनका सम बराबर टाइम नहीं होगा, लेकिन investment में ऐसा होता है, ठीक है। तो रेशियोज आ गए। अब रेशियोज आने के बाद क्या करना है आप जानते हैं, profit का रेशियो वन इंटू वन यहाँ वन आएगा, two into two four, three into four यहाँ पे अट्ठारह। अब सवाल बहुत आसान है, profit ए के हिस्से में कितना है निकालना था, तो ए के हिस्से में आप लोग देख पा रहे हैं वन यूनिट है, तो ए का जो profit है वो आ जाएगा वन डिवाइडेड बाय एक प्लस चार प्लस अट्ठारह, एक प्लस चार प्लस अट्ठारह करोगे तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री आएगा, मल्टीप्लाइड बाय टोटल profit था ट्वेंटी थ्री हंड्रेड, इसको अगर काट लेते हैं तो ये बन जाएगा सौ रुपया। तो ए के हिस्से में कितना आ रहा है, सौ रुपया आ रहा है, ठीक है। तो बी जो है इस सवाल का सही उत्तर होगा, B is the correct answer. सौ रुपया जो है वो आएगा ए के हिस्से में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, A B C started a business, A invested thirty three one by three percent of the total capital, B invested thirty three one by three of the remaining capital, C invested the remaining capital. If the total profit at the end of the year was twenty thousand two fifty, then the profit of C exceeds the profit of B by. तो यहां पर समय के बारे में कोई बात नहीं की, तो यहां से सवाल थोड़ा सा आसान हो गया, क्योंकि समय की बात नहीं की जा रही है तो क्वेश्चन कहीं ना कहीं आसान हो जाता है। डायरेक्टली जो investment का रेशियो है उसी रेशियो में आपका profit जाएगा। एबीसी ने जब investment किया, निवेश किया था, हिंदी में समझ लेते हैं, ए की कुल पूंजी thirty three one by three percent है, वन थर्ड। बी ने शेष का, यहां से थोड़ा सा समझिएगा, पिछले सवाल में इस रिमेनिंग शब्द का यूज नहीं हुआ था, यहां पे लेकिन बोल रहा है शेष पूंजी का thirty three one by three, thirty three one by three percent को मैं परसेंटेज में पढ़ाऊंगा, अभी समझ के रखिए वन थर्ड होता है। शेष का वन थर्ड किया था बी ने और सी ने रिमेनिंग किया था, शेष पूंजी को लगाया था, रिमेनिंग पूंजी को, ठीक है। तो यहां से यदि एक वर्ष के अंत में कुल लाभ इतना था तो सी और बी के लाभ में कितने, कितनी अधिक थी ये निकालना है, मतलब बी सी का जो डिफरेंस है वो निकालना है। तो ए बी और सी, यहां पर investment है। यहां पर जब आप शेष बोल रहे हैं तो इसको भी एक बार वन थर्ड से बांटना पड़ेगा, इसको भी वन थर्ड से बांटना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर नीचे नाइन आ रहा है तो investment को मैं नाइन ले लूंगा। स्टार्टिंग में मैं क्या करूंगा, investment को नाइन ले लूंगा, क्योंकि एक बार वन थर्ड यहां पे भी काटना पड़ेगा और जो रिमेनिंग बचेगा उसको वन थर्ड फिर से काटना होगा, मतलब nine three into three nine मुझे लेना होगा investment. पिछले वाले में रिमेनिंग शब्द नहीं था, जैसे कि आप देख सकते हैं पिछले वाले में रिमेनिंग नहीं था। यहां पे दिया था one six of the investment और बी ने one third of the capital, यानी कि टोटल का ही यहां पे था। लेकिन यहां क्या हो रहा है, शेष लिखा है तो यहां पर कहीं ना कहीं नाइन लिखना जरूरी है। तो वन थर्ड जब करोगे इसका वन थर्ड तो ये तीन का investment होगा। अब जैसे ही तीन का investment गया तो रिमेनिंग कितना था, रिमेनिंग सिक्स था। बी जो है शेष का, यानी अब नाइन का बी नहीं कर रहा है, बी सिक्स का यानी रिमेनिंग का वन थर्ड कर रहा है, तो इसके पास टू आएगा। तो अब आप खुद ही बताइए कि टोटल नाइन में से तीन गया और दो गया, या छह में से दो गया, तो अब इसके लिए बचेगा चार यूनिट। तो शेष जो है चार का कैपिटल जो है वो सी करेगा investment. तो अब आ गया investment का रेशियो। एक बार investment का रेशियो जब आ गया तो हमारा profit का रेशियो भी यही होगा, profit का रेशियो भी यही रहेगा three is to two is to four, क्योंकि हमारा जो टाइम है उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, और जब कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया होता है तो हमें डायरेक्टली वही लेना होता है जो हमारे investment का रेशियो होता है। ठीक, अब हमें क्या निकालना है, बी और सी का डिफरेंस निकालना है। तो बी और सी के डिफरेंस की यदि मैं बात करूं तो यहां पर डिफरेंस जो आ रहा है इन दोनों के बीच वो आ रहा है दो का, तो डिफरेंस जो आ जाएगा वो दो का डिवाइडेड बाय टोटल वैल्यू तीन प्लस दो प्लस चार जो कि है नाइन, मल्टीप्लाइड बाय क्या है तो बीस हजार दो सौ पचास है, ट्वेंटी थाउजेंड टू फिफ्टी। नौ से यदि मैं काटूं तो यहां पर दो आएगा, अट्ठारह से बाईस आ रहा है, दो बार जाएगा, फिर फोर्टी फाइव आ रहा है तो फाइव जीरो आएगा, मतलब कितना हो गया zero zero one forty five hundred जो है ये बन जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड, यानी बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? चलिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे दिया हुआ है कि ए बी सी ने अपने profit को इस रेशियो में बांटा था four by seven, five by seven और इलेवन बाय एट के रेशियो में। सी रिटायर कर जाता है तो ए बी के शेयर में फोर इस टू थ्री के रेशियो में सी का profit को दिया जाता है, then the new profit of A and B will be. ठीक, तो यहां पर ये इस अनुपात में लाभ बांटा जाना चाहिए था। फिर बोल रहा है सी जो है वो सेवा निवृत्त हो जाता है, तो यहां पर ए बी में जो सी का जो profit है उसे हम फोर इस टू थ्री में बांट लेते हैं। तो दिया है ए बी का नया लाभ क्या होगा। तो सबसे पहली बात ए बी और सी, इनका जो लाभ होना था वो होना था four by seven ratio five by seven ratio eleven by eight के रेशियो में। तो आप लोग जैसे ही देख रहे हैं आठ सात, यहाँ पे आठ सात है, तो इसमें मुझे एक नंबर फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
या आप ऐसे भी समझ सकते हैं जहां पे 7 मल्टीप्लाइड है वहां पे 8 चला जाएगा और ये 7 यहाँ पे उठ के चला जाएगा, क्योंकि जब तक वैल्यूज फ्रैक्शन में होता है तब तक हम कैलकुलेशन इजी नहीं कर सकते रेशियो में। ये सारी चीजें हम देख चुके हैं, इसलिए यहाँ पर मुझे 56 मल्टीप्लाई करना होगा। जैसे ही मैं 56 मल्टीप्लाई करूंगा ये बन जाएगा 8, ये बन जाएगा 8 और ये बन जाएगा आपका 7। तो इससे ये हुआ कि आपका जो रेशियो है वो 32 और यहाँ पे आपका बन जाएगा 40 और लास्ट वाला आपका बन जाएगा 77। ठीक है, इस रेशियो में आपके profit जाने थे। लेकिन सवाल में कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया है कि से, सी जो है वो सेवानिवृत्त हो जाता है, तो सी का जो शेयर है इसको क्या किया जाए, तो इसके लिए बोला गया है कि ए और बी में, ए और बी में आपको फोर इस टू थ्री में बांटना है। तो इसका फोर रेशियो थ्री मतलब देखिए फोर इस टू थ्री में बांटने का मतलब अब रेशियो में जा, जाऊंगा मैं वापस, यानी पिछले वाले वीडियो में जो चीजें सीखी गई है, 7 बराबर इतना मतलब 1 बराबर 11 है, यानी 7 इंटू ग्यारह हो रहा है, मतलब ये जो 4 है वो बराबर यहाँ 44 इसको मिलेगा, क्योंकि ए बी में फोर इस टू थ्री के रेशियो में बटना था और इसको 33 मिलेगा। ठीक, तो जोड़ लेते हैं, यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा 73 और इसका वैल्यू आ जाएगा 76। तो 76 is to 73 के रेशियो में यहाँ जाएगा, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? इस तरीके से हमें सवाल को सॉल्व करना है। चलिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहाँ दिया हुआ है ए बी ने investment किया था टू इज टू फाइव के रेशियो में। If 50% of the total profit goes to charity and A's share is 3.6 then what is the total profit. तो देखिए सबसे पहली बात यहां पर आप समझिए कि जो टोटल profit था इस profit में से टोटल तो 100% profit होता है, टोटल तो हमेशा 100% होता है, इसमें से 50% हमने दे दिया चैरिटी में, मतलब जो ए और बी में बटना है वो ए और बी में जो बटेगा अमाउंट वो 50% का बटेगा, और इस 50% में भी जो रेशियो बन रहा है वो टू इज टू फाइव का बन रहा है। मतलब आप समझिए कि ए के हिस्से में आया कितना होगा, ए के हिस्से में profit का 50% का 2/7 आया होगा, जो कि आपको दिया हुआ है 3.6 लैक्स। तो ए के हिस्से में कितना आया, 50% ऑफ profit, ठीक है, profit का 50% और इसका भी टू बाय सेवन पार्ट। तो अगर मैं मान लूं कि एक्स रुपया का profit हो रहा है तो एक्स का 50% का टू बाय सेवन जो है ये आपका 3.6 लैक्स है, ये सवाल में दिया हुआ है। ठीक, तो बताइए कि टोटल profit कितना था, यही हमें निकालना है। तो यहां से ये 50 और ये 100 पूरी तरह से कट जाएंगे, एक्स का वैल्यू हो जाएगा, इसको 7 को यहां मल्टीप्लाई करना तो 42 और 21 प्लस 4 करोगे तो 25 आएगा, तो 25.2 लैक्स का टोटल profit हुआ होगा। तो इस सवाल का सही उत्तर बी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहां से दिया हुआ है ए बी जो है वो investment करते हैं किसी बिजनेस में, जिस रेशियो में है वो थ्री टू सेवन का रेशियो है। They make 60,000 one of profit in 1 year, they decided to distribute profit and remaining after remaining reinvesting 40% of the profit. ये देखिए, they decided to distribute the profit remaining after reinvesting 40% of the profit. So how much was the will A get? तो यहां पर दिया हुआ है ए बी ने 3:7 में बांटा था, साल के अंत में 60% का लाभ हुआ, जिसमें से उन्होंने 40% हिस्से को फिर से निवेश किया और इसके बाद बाकी जो बचे हैं उसको बांटने का, वितरित करने का निर्णय लिया। तो ए को कितना मिलेगा ये ये हमें निकालना है। ए को कितना मिलेगा, तो अगर एक लाइन में हम इस सवाल का उत्तर करें तो टोटल यहां पर क्या था, 60,000 रुपया था, जिसमें से अगर 40% अगर री investment किया तो जो शेष जो ये लोग बांटेंगे आपस में वो 60% रहेगा, 60%। और इसमें से आप लोग जान रहे हैं कि ए बी का जो हिस्सेदारी है, ए बी की जो हिस्सेदारी है वो थ्री टू सेवन के रेशियो में, तो ए के हिस्से में कितना आएगा, तो थ्री बाय टेन आएगा। ठीक है, तो एग्जाम में हमें इतना ही पेन चलाना है। सारी चीजें मैंने आपको जो सिखाई है यहाँ पर वो कैलकुलेशन को बस समझाने के लिए था। बाकी आप ये समझिए कि एग्जाम में हमें पेन इतना ही चलाना है जितना जरूरत है उतना। ठीक है, चलिए 1 2 3 0 यहाँ पे कट जाएगा और 60 इंटू साठ मतलब छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय 3 करोगे तो कहीं ना कहीं 108 और आगे 2 0 और लग जाएंगे, यानी सी जो है सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। यहाँ पर जो partnership हमने लाया है आपके लिए, इसमें आपको समझ में आया होगा कि partnership के सवाल हमें लगाने हैं तो कैसे लगाने हैं। ठीक है, investment और टाइम हमें अगर पता है तो हम profit का रेशियो निकाल सकते हैं, इसी रेशियो में profit बढ़ता है। कॉन्सेप्ट इतना ही है, कॉन्सेप्ट को पकड़ के रखिए क्योंकि सवाल बहुत सारे बन सकते हैं इसमें। investment रिलेटेड सवाल भी मैंने कराए, टाइम रिलेटेड सवाल भी मैंने कराए। इससे बाहर आपका सवाल जो है SSC CHSL के एग्जाम में नहीं जाएगा। तो आप, आपको मैं और भी सवाल दूंगा, यहाँ पर जो प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कराई जाएगी आपको संडे को, उसमें और भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे, बेहतरीन क्वेश्चंस, जिससे आपका अच्छा खासा प्रैक्टिस होगा। ठीक है, चलिए इस वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं। चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं, वीडियो को यहाँ पर लाइक करिए और साथ में अपने जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि हमारे सारे नोटिफिकेशंस जो entire course free of cost चल रहा है वो आपको सही टाइम पे मिलते रहें। थैंक यू सो मच. इस वीडियो में इतना ही।